हेलो एवरीवन, मैं मिथुन सिंह स्वागत करता हूं आप सभी का। आशा करता हूं आप सभी बहुत अच्छे होंगे। अगर आप पहली बार चैनल पे आए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। इस तरह की अपडेट आपको फ्यूचर में मिलता रहे, इसके लिए बेल आइकन भी प्रेस कर दीजिए। वो घंटी वाला जो बटन है उसे आपको दबा देना है। बाय द वे, झारखंड में चौकीदार भर्ती जो है आ चुकी है। अगर आप एज ए चौकीदार कैरियर परस्यू करना चाहते हो तो मैं आपको बता दूं, आप मैट्रिक पास हो, टेंथ पास हो, एक ही बात है, लड़का लड़की दोनों यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। आखिरी डेट देखिए इसकी 15 मार्च 2024 है, यानी कि इस डेट से पहले पहले आपको क्या करना होगा, अप्लाई कर लेना होगा। सारी जानकारी आपको मिलेगी कि अप्लाई करते कैसे हैं, जानकारी कहाँ से मिलेगी, सारी जानकारी आपको यहीं से मिलेगी। तो चलिए पीडीएफ की ओर हम लोग बढ़ते हैं। उससे पहले नीचे आपको जो है कमेंट करके बताना है कि ये वीडियो आप कहाँ से देख रहे हो। ये वीडियो मैं आप लोगों के लिए देवघर से बना रहा हूँ। अगर आप गोड्डा से देख रहे हो तो नीचे गोड्डा लिखोगे, रांची से देख रहे हो तो नीचे रांची लिखोगे, अगर धनबाद से देख रहे हो तो धनबाद लिखोगे। So on vice versa, Dumka, Latehar, जहां से भी देख रहे हो नीचे कमेंट करके बताइएगा। चलिए मैं पीडीएफ की ओर लेकर चलता हूं आपको। और अब देखो यहाँ पीडीएफ ये ओपन हो चुका है। सबसे पहले देख लो पदों की संख्या कितनी है, दो सौ छिहत्तर पद के लिए अप्लाई कर सकते हो। यूआर यानी कि जनरल कास्ट से बिलोंग करते हो तो 135, अगर आप ओबीसी से करते हो तो 67, इसके अलावा अति पिछड़ा वर्ग के लिए 31 और पिछड़ा वर्ग के लिए 15 और जो ईडब्ल्यूएस है उसके लिए जो है यहाँ पे 28 पद हैं। टोटल 276 पदों पे नियुक्ति आई है। यहाँ तक सारी बातें क्लियर हो गई। अब आगे देखिए उम्र सीमा की बात कर लेते हैं। न्यूनतम यानी कि मिनिमम उम्र सीमा जो है वो 18 होनी चाहिए, कम से कम 18 वर्ष आपकी उम्र होनी चाहिए। मैक्सिमम 35 साल तक हो आप अप्लाई कर सकते हो। अत्यंत पिछड़ा वर्ग के लिए जो है सैंतीस साल, अड़तीस साल रखी गई है महिलाओं के लिए, 40 साल रखी गई है अनुसूचित जनजाति और पुरुष महिला दोनों के लिए। यहाँ तक सारी बातें क्लियर हो गई। आगे देखिए, आगे देख लो यहाँ पे क्या और मैं वेट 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 यहाँ से देखो एक्चुअली एक स्पेलिंग मिस्टेक है, सामान्य का स्पेलिंग में मुंह में आकार होना चाहिए, वो नहीं दिया है, खैर कोई बात नहीं। यहाँ पे देख लीजिए जो आपकी फिजिकल है यानी कि शारीरिक माप है सेंटीमीटर में, वो देख लो। सामान्य वर्ग के लिए जो है 160 सेंटीमीटर रखा गया है, अति पिछड़ा वर्ग अन्य पिछड़ा वर्ग के लिए 160, अनुसूचित जाति अनुसूचित जनजाति के लिए 155, महिलाओं के लिए 148 सेंटीमीटर का होना जरूरी है। शारीरिक परीक्षा कैसे ली जाएगी तो देखिए यहाँ पे बताया गया है कि एक मील जो है आपको दौड़ करना होगा, पाँच मिनट या पाँच मिनट से पहले आपको एक मील जो है कंप्लीट कर लेना होगा, तो 20 नंबर आपको मिलेंगे। पाँच मिनट के बाद और छः मिनट से पहले तो जो दस मिनट जो है दस अंक मिलेंगे। अधिक समय लेने वाले को जो है डिस्क्वालीफाई कर दिया जाएगा, हटा दिया जाएगा। महिलाओं के लिए देखिए आठ मिनट में आपको ये दौड़ पूरी कर लेनी होगी एक मील की, और आठ मिनट के लिए जो है आठ से दस मिनट के बीच अगर आप पूरा करते हो तो आधा अंक यानी कि दस अंक मिलेगा। अगर कंप्लीट आठ मिनट से पहले करते हो तो बीस अंक, आठ मिनट के बाद करते हो तो आठ से दस के बीच करते हो तो आधा यानी कि दस अंक ही मिलेगा। मेधा सूची कैसे बनेगी यहाँ से देख लो। लिखित परीक्षा में प्राप्त अंक के प्रतिशत और शारीरिक जांच में यानी कि आपका जो मैट्रिक में परसेंटेज है और जो फिजिकली आपने जो किया है उसके अंकों को जोड़कर को जो है मेधा सूची तैयार की जाएगी। चिकित्सा परीक्षण कैसे किया जाएगा, तो इसके लिए मेडिकल जो है आपसे लिया जाएगा कि आप ठीक से चल पा रहे हो, देख पा रहे हो अथवा नहीं, तो यहाँ पे वो सारी चीज़ें जो है टेस्ट की जाती है, ठीक है। और ये मैं आपको बता देना चाहता हूँ, अगर आपको बवासीर है तो प्रॉब्लम हो सकती है, वो भी टेस्ट यहाँ पे किया जाता है, ठीक है। पाइल्स की प्रॉब्लम होगी तो वो भी यहाँ पे चेक किया जाएगा, तो मेक श्योर आपको पाइल्स ना हो, अदरवाइज जो है यहाँ पे आपको डिस्क्वालीफाई कर दिया जाएगा। आई होप कि सारी बातें क्लियर हो गई होगी। चौकीदार का जो वेतन है ग्रेड पे 1800 का आपको यहाँ पे मिलेगा। अब देखिए दस्तावेज, कौन से दस्तावेज को जो है संलग्न करना है, तो स्व अभिपरिमाणित यानी कि सेल्फ अटेस्टेड करना है। सेल्फ अटेस्टेड नहीं समझते हो कोई बात नहीं, आपको लिख देना है एस ई एल पी, जैसा मैं लिख रहा हूँ वैसे लिखते जाना, A double T E S T, self attested, और आपका नाम है, जैसे मैं लिख देता हूँ आपका नाम जो है मान लेते हैं सुमित है, तो आप क्या लिख दोगे सुमित। अगर आपका नाम सुमित रॉय है तो आर ए वाई लिख दोगे, एंड नीचे आपको जो है डेट लिख देना है जिस डेट को आप फॉर्म भर रहे हो। यहाँ तक सारी बातें क्लियर हो गई। अब आगे देखो, जन्म तिथि से संबंधित शैक्षिक प्रमाण पत्र यानी कि टेंथ का जो आपका सर्टिफिकेट है वो काम में आएगा, ठीक है। आचरण प्रमाण पत्र आपको थाना प्रभारी से जो है बनवाना होगा। चार पासपोर्ट साइज फोटो भी आपको देना है। आगे देखिए, अभ्यर्थी लिफाफा के ऊपर विज्ञापन संख्या लिखेंगे, मैं भी आपको विज्ञापन संख्या बता दूंगा। आवेदन का जो है नाम लिखना है, जिस आवेदन पद के लिए आवेदन कर रहे हो वो, बीट संख्या लिखनी है, अंचल का नाम लिखना है, साथ में थाना का नाम लिख देना है। अगर आप जो, जो आपको देखिए यहाँ पे जो एड्रेस दिया गया, अगर वहाँ आप फॉर्म नहीं लेके जाते हो तो डिस्क्वालीफाई आपको। आवेदन को बंद लिफाफे में जो है डाक या फिर स्पीड पोस्ट के माध्यम से भेजना है, हाथों हाथ नहीं भेजना है, ठीक है। फॉर्म जो है आपको ऑनलाइन मिल जाएगा, जो कि यहाँ है, यहाँ से देख लो। ये फॉर्म मैं आप लोगों के लिए जो है बता दूंगा कि फॉर्म को भरना कैसे है, ठीक है। बीट संख्या आप यहाँ से चुन लोगे, बीट संख्या जो है, जो जो गाँव आपका किस गाँव में आएगा वहाँ पे बीट संख्या के आधार पर आपको लिख देना है। अब ये वैकेंसी कहाँ से आई है वो देख लेते हैं। यहाँ से देख लो, ये गोड्डा से आई है, तो ये गोड्डा वाले ही अभ्यर्थी यहाँ पे भर पाएंगे और जल्दी दुमका, देवघर सब जगहों से रिक्रूटमेंट आएगी। तो याद रखिएगा, हर गांव के लिए देखिए एक बीट संख्या दिया गया है, वो आपको बीट संख्या के अकॉर्डिंग ही जो है भरना है। बीट संख्या यहाँ से देख लो, ये आपको दिख रहा है। बाय द वे कोई डाउट आपका रह जाता हो तो नीचे कमेंट करके आप पूछ सकते हो। विज्ञापन संख्या एक बटा दो हज़ार चौबीस। और कोई डाउट है, देखिए एड्रेस जो है जिस पे आपको अपना जो है ये सारा डॉक्यूमेंट वगैरह जो है भेजना है वो आप यहाँ से देख लोगे। वेट, ये वेट ए मिनट, यहाँ से एड्रेस दे दिया गया था, मैं दिखा देता हूँ आप लोगों को। एक मिनट, ये रहा एड्रेस, मिल जाओ भाई, एक मिनट, ये रहा एड्रेस, ये देख लो, ये रहा इनका एड्रेस। इसी एड्रेस पे आपको जो है एप्लीकेशन फॉर्म भेजना है। स्क्रीनशॉट ले लीजिए। आखिरी डेट 15/3/2024 रखी गई है। आवेदन पत्र कैसे भरें उसके लिए अगर आपको एक वीडियो चाहिए होगा तो नीचे आप जो है सिर्फ लिख दोगे ए डबल पी, तो मैं आपके लिए जो है एप्लीकेशन फॉर्म बिल्कुल प्रिंट आउट कराकर भर दूंगा कि कैसे भरना है, कैसे जो है चीज़ें होनी चाहिए, ठीक है। वीडियो आपने यहाँ तक देख ली, इसके लिए आप सभी का बहुत बहुत शुक्रिया। Have a good day.